हाई गाईस माइनेम इस अमित अस्रनी वेलकम टुमाइच चैनल तो दोस्तो फिर से एक बार श्वागत है न्यू वीडियो में तो दोस्तो आज का वीडियो है सारी पॉल लाइनिंग अस्तर के लिए मतबनी सारी पॉल के लिये तो गाइस अगर मेरे चैनल पर न्यूव तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें बैल के आइकॉन को भी प्रैस करें ताकि मैं लैटेस वीडियो जैसे डालू उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो दोस्तों अगर आपने मेरे वीडियो सब्सक्राइब नहीं देखें आप देख सकते हो मैंने आइधिंग 25-30 वीडियो बनाया है सारी फॉल लाइनिंग अस्तर के ओपर तो यह अपना सारी फॉल लाइनिंग अस्तर का शॉप है पुरा मैनिफेक्ट्रिंग का काम है सारी फॉल कर तो सारी फॉल में सब कट मिल जाएगी दो सबादो ठाई कॉटन दो मीटर तो वाइनली गाइस आज मैं वीडियो लाया हूं कॉटन सवा दो मीटर जिसको हम दो बीस बोलते हैं तो दो बीस का जो फॉल है उसका मैं प्राइस वगरा सब बताऊंगा और दोस्तों यह अपना पुरा जैन्यूएन शॉप है पुरा मैं ऑनलाइन अपना प्रो सब्सक्राइब करते हैं और दोस्तों ऐसे ही में वीडियो लाते रहता हो हुँ तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना तो जो सब्सक्राइब कर दोस्तों जो कॉटन सवादो मीटर जो दो बीस सब्सक्राइब बोलते हैं वह मैं आपको फॉल दिखा रहे हो पुरा यह देख सकते हो आज वाजू पूरे फॉल लगे हुए उसी क वीडियो और वीडियो जो सवादो मीटर का अच्छी कॉलेट इकदम बैश्ट कॉलेटी आप देख सकते हैं मेरे हाथ में भी ओ फॉल है तो गाइस यह सब्सक्राइब देख सकते हो इसकी लेंथ और इसका यह जो है यह पॉने पाच का आता है जो इसका वित होता है वो इसका प्राइब बता दो गाइस यह जो प्राइज यह जो प्राइज आई यह आपको आएगा 110 रुपया डजन मतलब आइधिंग आपको गिरेगा 9 रुपी 9 रुपय के आसपास और यह आप रिटेल करोगे तो आपको कम से कम यही पीस आपको यह पीस एक पीस आप 12 तेरा रुपय के उपर बेच सकते हो यह हमारे इदा 9 रुपय में फॉल है रिटेल वाले तो 13, 14, 15 आपने एरिया के उपर डिपैंड करता है कि क्या है कितना है कीदर से है तो हर एरिया में मतलब 12, 13 में तो जाना ही चाहिए तो 9 रुपय में पीस आपको मिलेगा घर बैटे और 110 रुपय जो डजन बोला है ना गाईस यह है विदाउट जीएश्टी अगर आप कहीं दूर से हो तो 110 रुपया है और उसके बाद 5% जीएश्टी लगता है क्योंकि अदर स्टेट में जीएश्टी का बिल लगता है तो 5% जीएश्टी लगता है 110 रुपय की उपर आइधिं जीएश्टी होगा तो 115 के आसपास आपको फॉल गिरेगा मतब सवानों साडेनों के आसपास तो यह लूस की बात कर रहा हूँ अगर आपको पैकिंग का चाहिए पैकिंग के लेबल वगेर भी अविलेबल है जैसे की गाईस बहुत सारे लेबल है आप देख सकते हो यह ले जा तो यह तो छोटा सा बंडल है अगर आपको ऐसे चाहिए लूस चाहिए तो लूस आपको मिलेगा 110 अगर आपको पैकिंग के साथ चाहिए तो गाइस पैकिंग के साथ होता है मैं आपको आपको करके दिखा दो तो गाइस समद्धों कि आपको वेमल न्यू वेमल में पैकिंग चाहिए तो गाइस यह होता है पैकिंग अगर ऐसे आपको पैकिंग में चाहिए तो उसका सात रुपया डजन की उपर एक्स्ट्रा लगता है तो 110 का हो गया 117 एन आपको 5% GST लगेगा तो आपको 9,10 के आसपा से होलसेल में गिरेगा आप इसको कम से कम 13-14 रुपया पर पीस बेश सकते हो मतलब आप डजन की बीचे 25-30 रुपया कमा सकते हो आप समझे 115 में ले रहे हो यह पैकिंग के साथ वाल आपको अगर रीटेल करोगे तो आपको कम से कम 25-30 रुपया देगा डजन की पीछे तो 115 वाला हो जाएगा 500 के तलग अगर एक एक पीस सेल करते हो या तो होलसेल भी करते हो तो हमारे पास जो 9.5 में फाल है अगर होलसे नहीं मिलते हैं मिलते भी है तो बहुत मार्जिन लोग आड़ करके देते तो मैंने इसकी वीडियो बनाने का मकसद देए कि आपको डिरेक्टली में सेल करूं कोई मार्जिन वगर एड़ नहीं हो तो मैं आपको पुरा अभी अपने आजू-बाजू जितने भी कलर्स वगर एक बार और दिखा तो ऐसे विमल ऐसे हमारे पास कहीं लेबल है विमल पलवी रादि का पून ने एसे अलग-अलग लेबल है तो मैंने एक सेंपल की तो लेबल दिखा है जैसे पैक इसे होता है बार्रा पीसा ऐसे पैक होता है ड़जन तो आपको जिसमैं जूश चाहिए लूस मिल जाएगा पैकिंग चाहिए पैकिंग मिल जाएगा जहां से भी यह ट्रांसपोर्ट करवा सकता हूँ और लगबग मैरा ज्यादा करके ऑनलाइन ही है यह बिजनेस मेरा जो भी है न मुझे ऑनलाइन ही ओडर मिलते तो भे जिज़क रहो आपको जो चाहिए मेरा अगर आपको न्यू बिजनेस टार्ट करना या तो आप पहले से बिजनेस में हो तो आप पूरा वाच किया गरो यूकि मैं इसमें पूरा डीटेल के साथ नॉलेज देता हूँ जो भी है अपडेट आते अपडेट देता हूं मारके राय चल रहा है लो चल रहा है तो दोस् पूरा देखाुंगा तो कि वीडियो जो बना ने कहां मकफ़त है नोरट त elements back चाहता है तो इसकी बिल्कुल मत कीया करो पूरा देखा करो वरे पाँच मीट का वीडियो चार में उपस यहांगा मैंने मेरे वीडियो करो तो कि पूराyon देखास कि कितने कर बदेखा है ci मीटर भी है तो दो मीटर डाइ मीटर के मैंने वीडियो अल्रेडी बना चुका हूँ अब वह भी मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो कॉटन के कि अपना बैक केमरा ओन करते हैं और यह पूरा आपको दिखाता हूँ इसे पूरा शो करता हूँ कि कितने कलर से क्या है तो चलते हैं कि दोस्तों कॉटन में यह सब कलर्स अवेलेबिल है आप देख सकते हो रैड वगिर ब्लैक वाइट सब में कम से कम हमारे पास पार शेचे डरेजन का कलर रहता है कोई जो रणिंग कलर है वो तो हम लोग 10-15-15 डरेजन भी बना के रखते तो यह सब कलर्स अवेलेबिल है आ इसलिए खाली क्योंकि माल स्लाई पे दिया हुआ है और अभी आने वाला है मीचे भी देख सकते हो हमारे पास कॉटन में आइंटी-एटी कलर्स अवेलेबिल रहते है एनी टाइम और भी स्लाई पे दिया हुआ है और यह सब कलर्स का आप उठा सकते हो जितने भी कलर से जंटा सब कलर्स अवेलेबिल है और भी स्लाई पे दिये हुए है तो यह अब देख लो कैसे है क्या है तो यह पोक्ती रानी यलो और रेंज क्रीन मस्टर अगरा गोल्डन ब्लू नेवी ब्लू टामाटो रैड सब कलर्स अवेलेबिल है काई चितने भी और भी 40-50 कलर स्ला आई करवाते और यह माल बनवाते तो आप देख सकते हो यह है पूरा कॉटन सवाद दो मीटर के यह रैक नीचे भी है नीचे खाली इसलिए क्योंकि यह अभी माल आने वाला है तो यही मुझे आपको दिखाना था इसमें हमारे पास हमेशा 800,000 डेजन के ओपर हमारे पास क अगर जादा चाहिए अगर आपको आपका बहरा काम है अपने अरिया में तो और भी आपको बना के देख सकते तो यही गाइस दिखाना था मुझे आज की वीडियो में अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ले लाइक कर दे और गाईस चैनल को सब्सक्राइब करना ना अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करने बिना मत जाना और अगर आपके रिलेटेव यहां तो फ्रेंच वगरा कोई भी यह बिजनेस करते हैं उनको यह वीडियो शेयर जरूर करें क्या पता किसकी जिन्दगी बदल जाए कोई बहुत सस्ते में उसको माल मिले कहां पर महिंगा लेता होगा लेती होगी हैं तो कोई भी तो वीडियो शेयर करना ना बुले क्योंकि अपने फ्रेंच फैमिली मेंबर जो भी है आपके पास ग्रूप में वीडियो उनको शेयर करें और यह सब दिखा है कि होलसेल में इतना सस्ता है और बाहर बहुत ही लोग मार सेल्समें रहते हैं वो बहुत मारजन एड़ करके बेशते हैं तो अपने पास पुरा हुलसे ले यही फॉल आपको आइधिंग 13-14 में मिलेगा बाहर अगर आप ले लोगे तो हमारे पास तो नौ साड़े नौ के आसपास गिरेगा पैकिंग के साथ तो आज की वीडियो बन कर दो आपको